शेख शाहजहां को 55 दिन के बाद एक सेफ हाउस में रखकर पूरी तरह से संरक्षण देकर आखिरकार ममता जी ने कलकत्ता हाईकोर्ट के फटकार लगाने के बाद और इतने प्रयास और इतनी कोशिशों के बाद अब उस गुंडे और मुजरिम को आखिरकार एक मांडावली के तहत, एक समझौते के तहत झूठ मूठ उसको अपनी ही पुलिस से गिरफ्तार कराया है ताकि उसको ईडी और सीबीआई के संगीन इल्ज़ामों से बचाया जा सके। और क्यों बचाया जा सके? क्योंकि पूरी तरह से संलिप्त जो पार्टी है टीएमसी, उसके तार कहीं ना दिख जाएं जुड़े हुए, और इसीलिए उसको बचाने के लिए पहले तो बचाया गया पचपन दिन। अब जो गिरफ्तारी का जो वारंट आया है, इसमें आप देखिए कि महिलाओं के खिलाफ कोई भी मामला, चाहे वो बदमाशी का हो, बदसलूकी का हो, बलात्कार का हो या ज़मीन झपटने का हो, कोई भी मामले का जिक्र नहीं है। ये जानबूझ के हो रहा है। ममता जी की मजबूरी है इन गुंडों को अपने साथ रखना और उनको बचाव करना। और हाव आप देखिए, लग रहा है कि शाहजहां बिल्कुल शहंशाह की तरह चल रहे हैं, लग रहा है कि पुलिस उनके इशारों पर नाच रही है। ऐसी क्या मजबूरी है Mamata banerjee की? शर्म आती है मुझे कि Mamata banerjee जो हैं एक महिला हैं और उनकी जो सांसद हैं महुआ मोइत्रा, सागरिका घोष, सुष्मिता जी, क्या कहेंगी इसके बारे में? ये इतनी शर्मसार करती है घटना, इतनी ढेर सारी हमारी बहनें, उनके साथ जो बदतमीजी बदसलूकी हुई है और उनके रोने चीखने और गुहार लगाने के बावजूद भी उनके जुर्म का को, को, का संज्ञान नहीं लिया गया है गिरफ्तारी वारंट में। ये कैसा न्याय है?
मैम, बीजेपी इस पे कह रही है कि कहीं ना कहीं टीएमसी ये दिखावा कर।
देखिए, कैलकाटा हाईकोर्ट ने बाकायदा कहा है कि ये शख्स सहानुभूति का पात्र नहीं है, जल्द से जल्द उसकी गिरफ्तारी होनी चाहिए। आप सोचिए पचपन दिन तक क्या करती रही पश्चिम बंगाल की पुलिस। ये तो कोर्ट के फटकार लगने के बाद ये हुआ है। और लगातार जो महिलाएं हैं बताती रही, अपनी कहानी बताती रही, गिड़गिड़ाती रही और आंदोलन करती रही, तब भी एक जून ही रहेंगी Mamata banerjee के कान में। आखिर मामला क्या है? क्यों बचाना चाह रही हैं इस आरोपी को?
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.